हमारे विरोधी दल के नेता बिहार के आदरणीय श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी, जो महागठबंधन के भी नेता हैं, उनका जन संवाद यात्रा पूरे बिहार में चल रहा है और उसी यात्रा के तहत 24 तारीख को हमारे विधानसभा क्षेत्र के एकंगरसराय में जो सुखदेव एकेडमी है, उसका फील्ड में एक बड़ी आम सभा का आयोजन किया गया है गठबंधन की तरफ से, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर हमारे माननीय विरोधी दल के नेता तेजस्वी जी मौजूद रहेंगे। और आपके चैनल के माध्यम से भी अपील करते हैं कि आप हमारे नेता का भाषण सुनिए आकर के, और जो उन्होंने बिहार को एक नई दिशा देने की जो प्रयास फिर से शुरू किया, आपने सुना होगा उनका भाषण। उन्होंने कहा कि नीतीश जी हमारे पिता समान हैं और हमने इनको पिता माना ही है, और पिता राम के पिता दशरथ थे। दशरथ जी जब थे तो उन्होंने राम को वनवास दे दिया था, स्वयं नहीं चाहते थे, लेकिन कैकेयी और मंथरा ने उनको वनवास दिलाने का काम किया। तो उसी तरह से नीतीश जी के साथ रहने वाले जो कैकेयी और मंथरा हैं, उन्होंने तेजस्वी जी को वनवास दिलाने का काम किया। तो वनवास में जब राम गए थे तो उन्होंने रावण का वध करके, रावण का वध करके पूरे देश में सत्य और अहिंसा का एक संदेश दिया था। और दुनिया के अंदर जो त्रेता युग में राम पैदा हुए थे, आज उनको हम लोग मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में सम्मान करते हैं।
क्या कुछ वजह रहो, रही होगी सर? मतलब देखिए बहुत दिन बीत गया मतलब nitishkumar के जाए हुए उधर, तो अब तो कुछ वजह पता चल रहा होगा आप लोग।
अब आप मीडिया के लोग हैं, आप लोग पूछते ही नहीं हैं। हम लोग तो आप ही से सवाल करते हैं दोबारा कि इस बात को तो पूछना चाहिए माननीय मुख्यमंत्री जी से।
जय हिंद, मैं हूं प्रद्युमन यादव और आप देख रहे हैं graduate news. अभी हम इस वक्त मौजूद हैं islampur vidhansabha क्षेत्र के राजद कार्यालय के पास। और राजद कार्यालय में जैसा कि आप लोगों को पता है कि 24 फरवरी को माननीय उ-, अ, पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी नालंदा में आ रहे हैं। उसी को लेकर यहाँ पर आज पार्टी कार्यालय में बैठक थी और बैठक में क्या-क्या बातें हुई हम विधायक जी से जानने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर और पार्टी, अ, पार्टी के लोग आए हुए हैं, उनसे हम जानने का प्रयास करेंगे। अ, सबसे पहले सर मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। क्या आज कुछ बैठक हो रहा था?
देखिए, बैठक का मुख्य उद्देश्य था कि हमारे विरोधी दल के नेता बिहार के आदरणीय श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी, जो महागठबंधन के भी नेता हैं, उनका जन संवाद यात्रा पूरे बिहार में चल रहा है और उसी यात्रा के तहत 24 तारीख को हमारे विधानसभा क्षेत्र के एकंगरसराय में जो सुखदेव एकेडमी है, उसका फील्ड में एक बड़ी आम सभा का आयोजन किया गया है गठबंधन की तरफ से, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर हमारे माननीय विरोधी दल के नेता तेजस्वी जी मौजूद रहेंगे। तो उसी मीटिंग को सफल बनाने के लिए और उसमें किस रूप में सारे स-, लोगों का भागीदारी हो, ये तमाम बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए हम लोगों ने आज का बैठक बुलाया था।
ये मतलब बैठक का मतलब मुख्य मकसद क्या था?
यही मकसद था 24 तारीख को तैयारी का, जो हम लोग आज बैठक में किए। क्योंकि देखिए, बिहार के अंदर जो वर्तमान राजनीतिक हालात है, बिहार की जनता आज भी बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचार, अपराध से त्रस्त है और हमारे नेता जो हैं कुर्सी बदलने में मस्त हैं। तो ये जो हालात है, इस हालत में जनता की समस्याओं का निदान नहीं हो पा रहा। हम लोगों ने बिहार में अपने विरोधी एनडीए के साथ मिलकर के जो हमारा मुख्य लक्ष्य था कि देश से भाजपा को भगाना है, उसके लिए हम लोगों ने महागठबंधन में माननीय मुख्यमंत्री श्री nitishkumar जी को भी सम्मिलित किया था। और एक ही मात्र मकसद था कि देश में भाजपा को हराया जाए और देश के अंदर जो संविधान और लोकतंत्र पर खतरा है, इस खतरा को बचाया जाए। इसी के लिए हम लोग सब लोग लगे हुए थे। लेकिन आप देखें कि बिना कोई कारण बताए हुए वो खुद बीच में ही अपने द्वारा शुरू किए गए अभियान को छोड़कर कुर्सी के फेर में इधर से उधर चले गए। तो ये व्यक्ति जो हमेशा अपने पद के लालच में सिद्धांतों को तिलांजलि दे करके जो कहते थे कि सिद्धांत के बिना राजनीति गलत है, बापू ये बात कहे हैं, तो सिद्धांत कौन सा है भाई? आप सिद्धांत सेकुलरिज्म की बात करते हैं, आप बात करते हैं सोशलिज्म की, समाजवाद क्या कहता है? डॉक्टर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, हमारे आज श्रद्धेय कर्पूरी ठाकुर जी क्या हम लोग को शिक्षा दे के गए थे? हम लोगों को शिक्षा उन्होंने यही न दिया था कि सामाजिक परिवर्तन के लिए लड़ना होगा और वही व्यक्ति समाज का नेतृत्व कर सकता है जो भीड़ को चीर करके आगे अपना नेतृत्व संभाल लेता है। तो सामाजिक परिवर्तन जो है, सामाजिक परिवर्तन एक बहुत बड़ा लक्ष्य है और उस लक्ष्य को पूरा करने का जिम्मेवारी जिन लोगों ने कंधों पर उठाया, वो अपने अभियान को बीच में छोड़ना और फिर वही चला जाना जिसके विरोध में आपने आकर के कहा था कि हमको समर्थन दीजिए, तो समझिए कि क्या उनका चरित्र है, क्या उनका सिद्धांत है। तो हम लोग तो हमेशा सिद्धांतों और नीतियों की बात करने वाले लोग हैं। हमारे नेता तेजस्वी यादव उम्र में भले कम हों, लेकिन उन्होंने जो एक मैसेज दिया पूरे देश को, वो एक आइकॉन है सोसाइटी के लिए। He is the icon of the development of the society. और जो मैसेज उन्होंने पूरे देश के अंदर कन्वे किया, उसको हमारी और आपकी जिम्मेवारी है कि हम लोगों तक उनके संदेश को पहुंचाएं और लोगों तक संदेश को पहुंचाने के लिए उन्होंने स्वयं कहा कि मैं बिहार की यात्रा करूंगा, जनता से संवाद करूंगा। तो हम लोगों का जिम्मेवारी है कि जनता तक उनके द्वारा बताए गए कार्यों को और उनके द्वारा दिए गए वक्तव्य को जन जन तक पहुंचाना। इसलिए उसी वक्तव्य को कैसे आम जन तक पहुंचाया जाए और जो समाज के अंदर वंचित है, शोषित है, दलित हैं, समाज के अंतिम पंक्ति में जो बैठे हुए लोग हैं, उसको समाज के मुख्य धारा में कैसे जोड़ा जाए, किस तरह से इसकी लड़ाई लड़ी जाए, इन तमाम बातों को हम लोग बताने के लिए आज मीटिंग में बहुत सारे बिंदुओं पर चर्चा किया और लोगों से अपील किया और आपके चैनल के माध्यम से भी अपील करते हैं कि आप हमारे नेता का भाषण सुनिए आकर के, और जो उन्होंने बिहार को एक नई दिशा देने की जो प्रयास फिर से शुरू किया, आपने सुना होगा उनका भाषण। उन्होंने कहा कि नीतीश जी हमारे पिता समान हैं और हमने इनको पिता माना ही है, और पिता राम के पिता दशरथ थे। दशरथ जी जब थे तो उन्होंने राम को वनवास दे दिया था, स्वयं नहीं चाहते थे, लेकिन कैकेयी और मंथरा ने उनको वनवास दिलाने का काम किया। तो उसी तरह से नीतीश जी के साथ रहने वाले जो कैकेयी और मंथरा हैं, उन्होंने तेजस्वी जी को वनवास दिलाने का काम किया। तो वनवास में जब राम गए थे तो उन्होंने रावण का वध करके, रावण का वध करके पूरे देश में सत्य और अहिंसा का एक संदेश दिया था। और दुनिया के अंदर जो त्रेता युग में राम पैदा हुए थे, आज उनको हम लोग मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में सम्मान करते हैं। उसी तरह से हमारे नेता भी जब कैकेयी और मंथरा के मारे हुए जब गए हैं ये वनवास में, तो ये वनवास में जाने के बाद आदमी को अवसर मिलता है काम करने का, और इनका जो भी लक्ष्य है कि रावण रूपी भाजपा का वध किया जाए, तो निश्चित रूप से वनवास में ये इतना मजबूत होंगे कि रावण रूपी भाजपा का ये वध करेंगे।
क्या कुछ वजह हो रही होगी सर? मतलब देखिए बहुत दिन बीत गया मतलब nitishkumar के जाए हुए उधर, तो अब तो कुछ वजह पता चल रहा होगा आप लोग।
अब आप मीडिया के लोग हैं, आप लोग पूछते ही नहीं हैं। हम लोग तो आप ही से सवाल करते हैं दोबारा कि इस बात को तो पूछना चाहिए माननीय मुख्यमंत्री जी से। बराबर हमारे नेता ने कहा कि आप बताइए क्यों गठबंधन से अलग हुए, क्या कारण रहा।
अभी तक मुख्य कारण पता नहीं चला।
अभी तक वो बात जो सिर्फ करते हैं रोजगार का और ये कि सब हम लोग सृजन किए, लेकिन एक शब्द भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने नहीं कहा कि मैंने यूपीए गठबंधन को क्यों तोड़ा और क्यों यूपीए इंडी अलायंस से अलग होकर के हम चले गए एनडीए के साथ। अभी तक उन्होंने कुछ भी नहीं बताया और यही तो बिहार की जनता जानना चाहती है। बिहार की जनता उनसे जानना चाहती है कि आपके साथ सभी महागठबंधन दल के लोग पूरे ईमानदारी के साथ सारी चीजों को ताक पर रख करके त्याग और समर्पण की भावना से देश के अंदर एकमात्र उद्देश्य की पूर्ति के लिए साथ में खड़ा रहे। और कौन ऐसा परिस्थिति पैदा हुआ कि आप बीच में जिस मसाल को जलाने चले थे उस मसाल को बीच में छोड़ करके चले गए। इसलिए हमारे नेता ने कहा कि नीतीश जी हमारे पिता समान हैं और हमारे चाचा ने मसाल को बीच में छोड़ दिया, इसलिए अब उनका भतीजा इस मसाल को उठा के पूरे देश में अलख जगाने का काम करेगा और भाजपा को भगाने का काम करेगा।
बहुत सारे लोग बोल रहे हैं सर कि मतलब ये 2024 को इलेक्शन को लेकर उधर गए, फिर nitishkumar की खबरें आ रही है कि मतलब लालू यादव से बातचीत हो रही है।
देखिए, ये बात कौन किसके लिए गया, ये तो आदमी को आज कोई नई बात तो नहीं थी कि मतलब एनडीए के साथ वो पहले भी थे और फिर चले गए, तो उनको यही बात समझ कहना चाहिए भाई कि हम अपने आप को कमजोर महसूस कर रहे थे, अनाथ महसूस कर रहे थे, इसलिए हम बीजेपी के साथ चले गए कि वहाँ हम मजबूत हो जाएंगे। तो आप एक बात समझ लीजिए, राष्ट्रीय जनता दल ने कहा है और तेजस्वी जी ने कहा है कि इस खेल का शुरुआत नीतीश बाबू जरूर किए हैं, लेकिन खेल का अंत हम करेंगे।
खेला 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 का आप लोग
समझे? खेल का अंत यही होगा कि 2024 में जनता दल यूनाइटेड का बिहार से अस्तित्व खत्म हो जाएगा।
विलय की बात कर रहे हैं सर, इधर मतलब महागठबंधन में भी टूट पड़ गया सर, तीन विधायक उधर चले।
कौन सा, कौन विलय की बात कर रहे थे? हम लोगों ने कभी विलय की बात नहीं किया। जहां तक महागठबंधन की बात है तो संविधान की धज्जियां उड़ाई गई, विधानसभा कार्य संचालन प्रक्रिया नियमावली में व्हिप का व्यवस्था है, सारे दल के लोगों ने व्हिप जारी किया था अपने विधायकों को, उसका सीट आवंटित था और उस सीट पर स्पीकर ने कहा था कि सभी विधायक अपने आवंटित सीट पर बैठेंगे और वो जाकर के बैठ गया सत्ता पक्ष के ट्रेजरी बेंच में जाकर के। हम लोगों ने हम कहा कि माननीय अध्यक्ष जी को नियमन देना चाहिए, क्यों बैठ रहे हैं, किस आधार पे बैठा जा बैठा रहे हैं? तो वहां तो संविधान की धज्जी उड़ाई जा रही थी, वहां तो सरकार को बचाना था, इसीलिए सरकार को बचाने के लिए साम दंड भेद जितना चीज था, किस रूप किस तरह से हम लोग को मानसिक रूप से टॉर्चर किया गया सम, और हम लोगों ने जो परेशानी झेला है वो, वो वक्तव्य हम आपके सामने नहीं दे सकते। लेकिन लोकतंत्र में सभी को अपना विचार रखने का अधिकार है और सभी व्यक्ति जो है अपने अपने नीतियों और सिद्धांतों और कार्यक्रमों के साथ चलता है। इसलिए जबरदस्ती बहुत दिन तक किसी को शासन और सत्ता का भय दिखा करके नहीं चलाया जा सकता। इनके ही विधायक इनके खिलाफ बगावत करेंगे और वो समय बहुत दूर नहीं है। आप देखिएगा बिहार की नई राजनीतिक परिस्थिति बनेगी और उस नई प्र-, राजनीतिक परिस्थिति का नायक यदि कोई होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ तेजस्वी यादव होगा।
सामने आ भी रही है सर कि बीमा भारती जो जदयू के विधायक है सर, उनकी मतलब बयान आ रहा है मतलब कि जो आरजेडी को जंगल राज कहते हैं, असली जंगल राज तो मतलब जेडीयू और बीजेपी वाले लोग हैं, उनको बहुत
वो टिप्पणी कर रही हैं, उनकी टिप्पणी भी लाजमी है, उस पर हम बहुत ज़्यादा कुछ टीका टिप्पणी नहीं करेंगे। लेकिन हमने आपको कहा ना कि सत्ता और प्रशासन का भय दिखा करके बहुत दिन तक किसी को साथ नहीं रख सकते। साथ कोई भी आदमी विचार, सिद्धांत, वसूल और अपने अंदर के हृदय के समर्थन से रहता है। हृदय उसका जहाँ रहेगा वहीं रहेगा। तो ये तो सत्ता का खेल हुआ, रातों रात अब देखे सारा विधायक को उठा करके लाया गया संगीन के साये में। उनके लिए सब चीज़ सही है, हमारे लिए कुछ भी करना गलत है। हमारा विधायक हमारे साथ है, उसको उठा के ले जाया गया। चेतन आनंद को पाँच नंबर देशरत्न मार्ग से उठाया गया। उठाया गया, ये सब सब बिहार की जनता देख रही थी, देश की जनता देख रही है। तो ये सारे लोग जो हैं, इनका असली चेहरा उजागर हो गया है और जनता जो है लोकतंत्र में वही मालिक है। सत्ता के गर्भ तक जनता ही पहुंचाती है और सत्ता के कुर्सी से हटाने का काम भी जनता ही करती है। इसलिए जनता के बीच में जो परफेक्शन बनता है उसको कोई मिटा नहीं सकता है। आज आप देख रहे हैं कि जिस तरह से इन लोग प्रशासन और सरकार का सहारा लेके, ईडी और सीबीआई का सहारा लेकर के तमाम जगहों पर चुनी हुई प्रदेशों की सरकार को तंग तबाह कर रही है। झारखंड में आप देख रहे हैं हेमंत सोरेन जी को 10 दिन तक रखा गया रिमांड पे और 10 दिन के रिमांड के बाद भी कुछ नहीं मिल रहा। एक शब्द भी ईडी और सीबीआई के लोग बोलने को तैयार नहीं है कि कौन सा आरोप इनके खिलाफ बन रहा। अभी आप देखें केजरीवाल साहब को क्या हो रहा है, उन्होंने कल वोट फॉर कॉन्फिडेंस फिर हासिल किया, इसलिए कि उनका प्लानिंग है इस सरकार को कि किसी तरह से केजरीवाल को बंद करो।
सत्ता का भय दिखा।
केजरीवाल को बंद करने का योजना हो रहा है। यहाँ हमारी सरकार गिरती है, कल होके लालू जी को पूछताछ के लिए ईडी बुलाता है, परसों होके तेजस्वी जी को बुलाता है। अब लालू जी जैसा बीमार आदमी को चौदह चौदह घंटा बैठा के रखा जाना, कोई एक भी आदमी को साथ में नहीं ले जाने देना, उनका दवा दव, दवा दारू सारा चीज बाहर से पहुंचवाना, इससे बड़ा क्या जुल्म हो सकता है? कोई लालू यादव अपराधी तो नहीं है, गुंडा तो नहीं है, क्रिमिनल तो नहीं है कि भाग जाता। कानून का हमेशा उन्होंने सम्मान किया है और जब भी जहां जरूरत पड़ा है कानून के सम्मान के लिए वो खड़ा रहे हैं। इसलिए इस तरह से ये लोग जो कर रहे हैं, ये सारा कुछ इनके ही खिलाफ जा रहा है, हम लोग के खिलाफ नहीं जा रहा है, इनके ही खिलाफ जा रहा है। और 2024 में जनता तय कर देगी कि बिहार में क्या होगा, देश में क्या होगा, और 2025 में हम लोग फाइनल मैच बिहार में जीतेंगे।
चलिए इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हमारे साथ मौजूद थे islampur vidhansabha क्षेत्र के माननीय विधायक Rakesh Raushan जी। मैं था आपके साथ प्रद्युमन यादव। जय हिंद।